A very good afternoon to all my dear students. आज की labour welfare की क्लास में हम सोशल सिक्योरिटी को ही कंटिन्यू कर रहे हैं। Social security part two. Need and importance of social security. Social security की क्या इम्पोर्टेंस है, क्या नीड वो कैरी करता है। सबसे पहले ये जो है ये एक कल्याणकारी सरकार के दायित्व की पूर्ति करता है। जो सोशल सिक्योरिटी है वो जो ये प्रत्येक राज्य का कर्तव्य बनता है कि वह समाज के प्रत्येक सदस्य को उचित सामाजिक स्तर की गारंटी दे, और वास्तव में ये आधुनिक जो राज्य के मूल कर्तव्य का, का मूल कर्तव्य है और उसका एक आवश्यक कार्य माना जाता है। सेकंड पॉइंट हम देखें, जीवन में स्थिरता। सोशल सिक्योरिटी की वजह से जो सामाजिक सुरक्षा योजनाएँ हैं आधुनिक जीवन के कष्टों एवं तनाव को, को स्थिरता व सुरक्षा प्रदान करती है। और थर्ड हम लेते हैं आकस्मिक संकटों में राहत प्रदान करना। अगर कोई भी व्यक्ति के ऊपर संकट आ जाता है, दुर्घटना हो जाती है, बीमारी हो जाती है, तो सोशल सिक्योरिटी उसे आर्थिक सहायता देती है। वृद्धावस्था की चिंता से मुक्त करना। अब सोशल सिक्योरिटी की वजह से ये जो चिंताएँ होती है जो वृद्धावस्था में व्यक्ति को ज़्यादा सताती है, ये जो चिंताएँ होती है, ये ऐसा पाया गया है कि व्यक्ति उससे वो चिंताएँ कम हो जाती है या बिल्कुल समाप्त हो जाती है। नेक्स्ट है स्वास्थ्य की रक्षा के लिए। व्यक्ति के जो स्वास्थ्य की रक्षा के लिए उसकी हेल्थ की आ, को सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है सोशल सिक्योरिटी। नेक्स्ट हम लेते हैं बेरोज़गारी में सुरक्षा। सोशल सिक्योरिटी ऐसा पाया गया है कि अगर व्यक्ति किसी कारण से उसके साथ कोई ऐसी दुर्घटना हो जाती है तो जो बेरोज़गारी उसमें पाई जाती है उसके लिए सोशल सिक्योरिटी उसे सुरक्षा प्रदान करती है। आश्रितों से की सुरक्षा। सोशल सिक्योरिटी की वजह से ये भी पाया गया है कि अगर किसी की अकाल मृत्यु हो जाती है किसी श्रमिक की या कर्मचारी की, तो जो उसके डिपेंडेंट्स होते हैं उनका भी उनका जो जीवन है ऐसा नहीं है कि वो अनिश्चितताओं के बीच में रह गया है। सोशल सिक्योरिटी के अंदर बहुत सारे कोष ऐसे बनाए गए हैं, स्कीम्स ऐसी हैं जिसके थ्रू उसके आश्रितों को सुरक्षा दी जाती है। सामाजिक बुराइयों की सुरक्षा। सामाजिक में समाज में जो बुराइयां हैं, वैश वैश वैश्यावृत्ति है, भिक्षावृत्ति है, चोरी डकैती, ऐसी बुराइयों को समाज में जो पाई जाती है उन बुराइयों से भी जो कर्मचारी या श्रमिक या उसका परिवार को ये सोशल सिक्योरिटी उसे सुरक्षा प्रदान करती है। फिर आता है कुशल श्रमिकों का निरंतर उपलब्धि। सामाजिक सुरक्षा के अभाव में स्थायी व कुशल श्रमिकों की प्रा, को, को प्राप्त नहीं किया जा सकता है। तो अगर हम देखें कि संस्था में स्थायी एवं कुशल श्रमिकों का, का बहुत ज़्यादा बड़ा महत्व होता है, तो ये जो सामाजिक सुरक्षा होती है उनको अपने कार्य की तरफ या संस्था की तरफ आकर्षित करती है।
सुदृढ़ श्रम संबंधों का निर्माण सामाजिक सुरक्षा से ये पाया गया है कि जो लेबर और मैनेजमेंट जो है उनके बीच में जो रिलेशन है वो साउंड या स्ट्रॉन्ग पाए गए हैं। नेक्स्ट है औद्योगिक शांति, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल पीस रहता है, इंडस्ट्रियल शांति रहती है, कोई विवाद ऐसा या विवाद में कमी पाई गई है और सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स की वजह से। कार्यकुशलता में वृद्धि और व्यक्ति की कार्यकुशलता में वृद्धि होती है क्योंकि वह उसका मन शांत है और उसका दिमाग शांत है और उसको किसी तरीके का तनाव नहीं होता है अब खुद को लेके, खुद की हेल्थ को लेके या अपने परिवार को की सिक्योरिटी को लेकर। तो ये पाया गया है कि व्यक्ति की कार्यकुशलता में भी वृद्धि होती है। अब आता है social security schemes in modern India. इस, uh, ये जो है इसके अंदर almost there are fourteen social security schemes, ठीक है। तो अगर हम देखें तो पहला आता है श्रमजीवी क्षतिपूर्ति अधिनियम, दूसरा है कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम, थर्ड आता है कर्मचारी भविष्य निधि एवं विविध प्रावधान अधिनियम, फोर्थ आता है आसाम चाय बागान भविष्य निधि अधिनियम, कोयला खान भविष्य निधि योजना, मातृत्व लाभ अधिनियम, उपदान भुगतान अधिनियम, मजदूरी भुगतान अधिनियम, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, विक्रय संवर्धन कर्मचारी अधिनियम, जबरन छुट्टी तथा छटनी की क्षतिपूर्ति, वृद्धावस्था पेंशन योजना, व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना, सामाजिक सुरक्षा समूह बीमा योजना। अब ये जो है इसमें से बहुत सारी जो स्कीम्स हैं, सॉरी बहुत सारे जो एक्ट हैं वो आप ऑलरेडी आपके साथ एक और पेपर है लेबर लेजिस्लेशन, वो पेपर भी मैं ही पढ़ाती हूँ। हम उसके अंदर बहुत सारी स्कीम्स को डिटेल में पढ़ चुके हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है सोशल सिक्योरिटी की स्कीम्स, तो ये जो फोर्टीन पॉइंट्स है आपको इसको थोड़े थोड़े एक्सप्लेन करना है, ठीक है। और बाकी अगर डिटेल में है तो वो उस पेपर में पूछा जाएगा, इसके अंदर नहीं पूछा जाता है। जैसे अगर हम देखें वर्क वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट जो है, जो एक जुलाई 1924 को लागू किया गया है, वो जम्मू कश्मीर को छोड़ के सभी राज्य में होता है। ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। श्रमिकों क्षतिपूर्ति का अधिकार होता है व्यक्ति को कि जो कार्य के दौरान या उसके साथ दुर्घटना हो जाती है तो उसकी क्षतिपूर्ति को काउंट करा जाता है। ऑक्यूपेशनल डिजीजेस वगैरह हम पढ़ चुके हैं। फिर आता है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट, ये भी हमने पढ़ चुके पढ़ चुके हैं हम इसके अंदर कि एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट के अंदर व्यक्ति का एम्प्लॉय का इंश्योरेंस करवाया जाता है, उसको बीमारी हित लाभ दिया जाता है, मातृत्व लाभ दिया जाता है, असमर्थता लाभ जो कि डिपेंडेंट्स हैं उसके चिकित्सा लाभ या फ्यूनरल लाभ है, ये सारे लाभ उसको दिए जाते हैं। नेक्स्ट आता है थर्ड हमारा employee provident fund and miscellaneous provision act. इसके अंदर हम तीन योजनाएं पढ़ते हैं, भविष्य निधि योजना, कर्मचारी परिवार पेंशन योजना, कर्मचारी जमा संबंध बीमा योजना। फिर आता है हमारा नेक्स्ट आता है इसके बाद एम्प्लॉय इसके बाद हमारा आता है, एक सेकेंड आप, Assam tea garden provident fund जो है वो है नाइनटीन, वो एक्ट है 1955 के अंतर्गत है और इसके अंदर ये इस अधिनियम में सभी श्रेणियों में कर्मचारी के हित के लिए कुल आय जिनकी 500 से अधिक है उनके लिए आ, नहीं है ये एक्ट, जिनकी कम है उन्हीं के लिए एक्ट है। और उस नेक्स्ट आता है कोल कोल माइंस प्रोविडेंट फंड, जिसको कोयला खान भविष्य निधि योजना कहते हैं। ये जो एक्ट है वो 1948 से का के नाम से जाना जाता है। इसके अंतर्गत कोयला खान भविष्य निधि योजना का संचालन किया जाता है। फिर आता है मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट। ये मैं आपको लेबर लेजिस्लेशन में पढ़ाऊंगी, शॉर्ट में बता देती हूँ। ये मातृत्व लाभ होता है जो कि जो हमारी महिला श्रमिक होती है उनको दिया जाता है। अभी जो एट प्रेजेंट है वो 180 डेज़ का मिलता है। और इसके अंदर और ये जो है ये उनको दिया जाता है जो कि बच्चों को, बच्चे को जन्म देने वाली माएँ होती हैं। फिर इसके अंदर आता है the payment of gratuity act, जिसको उपदान या भुगतान अधिनियम कहते हैं। 1972 द ग्रेचुटी एक्ट 1972 के नाम से जाना जाता है। इसमें कुछ कारखाने, खा, खान, तेल क्षेत्र या जिसको ऑयल फील्ड्स कहते हैं, बागान या गोदी या रेलवे पर लागू होता है, उन दुकानों पे भी लागू होता है जिसमें 10 या 10 से अधिक व्यक्ति नियुक्त रहे हैं। फिर उसके बाद हम देखते हैं the payment of wages act. Payment of wages act है जिसके अंदर हम देखते हैं कि वेजेस कैसे दी जाती है और किस माध्यम से दी जाती है, वेजेस के अंदर क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड करी जाती है। नेक्स्ट आता है the minimum wage act. Minimum एक वेज एक्ट को न्यूनतम मजदूरी अधिनियम के नाम से जानते हैं, 1948 के नाम से। इसमें ये कहा जाता है कि व्यक्ति को न्यूनतम समय दर, न्यूनतम का-, कार्यानुसार दर या कार्यानुसार मजदूरी दर पर नियुक्त श्रमिकों के लिए न्यूनतम गारंटी युक्त समय दर या अधि, अधि समय, ये फोर कैटेगरीज हैं जो कि वो मिनिमम इसमें, अ, आप, अ, जो एम्प्लॉयर है उसको एम्प्लॉय को देना ही पड़ता है। फिर आता है हमारा lay off and retrenchment compensation. Lay off and retrenchment आप जानते ही काम बंदी और छटनी होती है। उसके बाद हम देखते हैं old age pension plan. Old age pension plan वृद्धावस्था पेंशन प्लान के नाम से जान, जानी जाती है। फिर है व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना, पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस स्कीम। इसमें ये देखता, देखा जाता है कि जो व्यक्ति, अ, अर्निंग मेंबर है अगर उसके साथ दुर्घटना हो जाती है तो उसके लिए क्या प्रोविजंस बनाए गए हैं। Social security group insurance plan है जो कि जो लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबर्स होते हैं, जो ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम के तहत उनका इस, अ, उन इंश्योरेंस करा जाता है। अब Shortcomings of social security schemes in India अगर आप देखें, इसके अंदर कुछ कमियाँ पाई गई है। सबसे पहले सीमित क्षेत्र है, जैसे कुछ खान, कारखानों, बागान आदि पे ही देखा गया है ये। फिर एकीकृत योजना का अभाव पाया गया है, एक इंटीग्रेटेड जो प्लान होना चाहिए उसकी कमी पाई गई है। अपर्याप्त व्यवस्था है, व्यवस्थाएँ पूरी ढंग से नहीं दी गई है, संचालन में शिथिलता पाई गई है। लाल फीताशाही जिसे हम कहते हैं, रेड टैपिज्म, वो भी देखा गया है इसके अंदर। अंशो अंशदान के भुगतान में अनियमितता पाई गई है। बेरोज़गारी को बेरोज़गार व्यक्तियों को कोई राहत नहीं दी गई है और इसमें चिकित्सा लाभ का जो है वो अपर्याप्त पाया गया है। सजेशंस की बात करें तो क्या सजेशंस रहते हैं सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के लिए? सबसे पहले हम देखते हैं राष्ट्रीय नीति का निर्माण हुआ है, एकीकृत व्यवस्था करने की कोशिश करी गई है, विकेंद्रीकरण किया गया है, विकेंद्रीकरण करना चाहिए। हम बात करें सजेशंस की तो राष्ट्रीय नीति के निर्माण एक ऐसी नेशनल पॉलिसी बननी चाहिए इसके लिए, सोशल सिक्योरिटी के लिए, स्कीम्स के लिए एकीकृत व्यवस्था होनी चाहिए, विकेंद्रीकरण करना ज़रूरी है, क्षेत्रों का विस्तार करना ज़रूरी है, पर्याप्त लाभ सभी को मिले ऐसा देखना चाहिए, प्रभावपूर्ण तरीके से इसे लागू करना बहुत आवश्यक है। उसके साथ साथ अंशदान या यथा समय भुगतान होना ज़रूरी है, बेरोज़गारी लाभ की भी व्यवस्था होनी ज़रूरी है, श्रमिकों को जानकारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उनको क्या लाभ मिल रहा है, ये क्या, या ये लोग इससे क्या लाभ उठा सकते हैं। न्यूनतम मजदूरी के साथ सामाजिक सुरक्षा की योजना को भी जोड़ना आवश्यक है। फिर आपको इससे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं इस टॉपिक से, जिसको हम बोलते हैं explain the various schemes under the social security, जो फोर्टीन स्कीम्स आपकी बुक में लिखी है। और उसके बाद है explain the need and importance of social security. अब इस नीड एंड इंपॉर्टेंस को आप ऑब्जेक्टिव्स भी बना सकते हो कि इंपॉर्टेंस क्या है, तो उसको आप ऑब्जेक्टिव के तौर पे भी मेंशन कर सकते हो। इससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे व्हाट्सएप ग्रुप पे पूछ सकते हैं। Thank you so much.